हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज हम बात करेंगे Jaundice या पीलिया के बारे में। मैं Dr. Manish Kak, consultant gastroenterologist, liver specialist, Manipal Hospital Ghaziabad. आजकल Jaundice के केसेस ज़्यादा बढ़ने लगे, हमारे पास पेशेंट ज़्यादा आने लगे Jaundice या पीलिया लेके। तो हमने सोचा इसके बारे में कुछ जनरल पब्लिक को कुछ इन्फॉर्मेशन दें कि Jaundice क्या होता है, कैसे होता है, क्यों होता है, इसके लिए क्या करना चाहिए, इससे कैसे बच सकते हैं। तो ये Jaundice या पीलिया जो है, इसको ये liver की बीमारी है। ये liver का एक प्रॉब्लम है जिसमें एक bilirubin करके एक केमिकल होता है बॉडी में जो बढ़ जाता है और उसके बढ़ने के कारण हमारा पेशाब पीला शुरू होना हो जाता है और आँखों में पीलापन आता है। साथ में कभी बुखार, कमज़ोरी, कभी बॉडी में पेन, एक्स, एपेटाइट कम होना, ये सब लक्षण जुड़ सकते हैं। अब इसके कारण क्या है? ये Jaundice या पीलिया शुरू नौ न्यू बॉर्न से लेके 90 इयर्स, 100 इयर्स तक के किसी भी व्यक्ति को कभी भी पकड़ सकता है। तो इसके हर एक एज ग्रुप में अपने अपने कारण होते हैं। कभी कभी नियोनेटल Jaundice होता है, जैसे कोई बच्चा पैदा हुआ तो bilirubin बढ़ता है, वो एक नॉर्मल चीज़ होता है, वो फिर धीरे धीरे ठीक हो जाता है, उसको नियोनेटल Jaundice बोलते हैं। वो सेल्फ लिमिटिंग प्रॉब्लम होती है। उसके बाद बच्चों में कई बार Jaundice आता है जिसको वायरल हेपेटाइटिस बोलते हैं। इसमें हेपेटाइटिस ए या हेपेटाइटिस ई का रोल होता है। ये हमारी बॉडी में गलत खाने के कारण कुछ वायरसेस आते हैं जिसके कारण liver में इन्फेक्शन होता है, इन्फ्लेमेशन है, स्वेलिंग है और Jaundice होता है। हेपेटाइटिस ए और ई एक सेल्फ लिमिटिंग प्रॉब्लम है, मतलब ये खुद से ही ठीक हो जाती है, लेकिन कभी-कभी कॉम्प्लिकेट भी हो सकता है। इसलिए हेपेटाइटिस ए और ई या इस Jaundice को निगलेक्ट नहीं करना चाहिए, नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। नज़दीकी डॉक्टर के साथ टच में रहना चाहिए, जो इसको ऑब्जर्व करते रहेंगे, देखते रहेंगे, और यदि सब ठीक ठीक रहा तो कई बार घर पर भी इलाज हो जाता है, लेकिन कभी-कभी आदमी को, पेशेंट को हॉस्पिटलाइज भी होना पड़ता है। इसके साथ हेपेटाइटिस बी और सी एक और Jaundice का कारण है, इसको क्रॉनिक हेपेटाइटिस बोलते हैं। ये कई साल चलता है, छः महीना, साल, दो साल, तीन साल, ये साइलेंट रहता है और कई साल रह के liver को डैमेज करके फिर सिरोसिस में बदल देता है। तो इसको ख़राब किस्म का Jaundice बोलते हैं। ये सेल्फ लिमिटिंग नहीं है, इसके लिए ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, इसको चेक करना ज़रूरी है, क्योंकि अगर इसको हमने चेक नहीं किया तो ये आगे जाके liver में कैंसर तक कर सकता है। तो हेपेटाइटिस बी और सी एक और कारण है। इसमें हेपेटाइटिस बी के लिए वैक्सीन अवेलेबल है, तो हम सबको हेपेटाइटिस बी का वैक्सीन लेना चाहिए, क्योंकि हेपेटाइटिस बी एक प्री मैलिग्नेंट कंडीशन है, मतलब आगे जाके liver में कैंसर तक कर सकता है, लेकिन आदमी इससे बच सकता है। सिंपल वैक्सीन एक लगाना है। और दूसरा इससे बचने का तरीका है सेफ नीडल प्रैक्टिस, मतलब कभी भी सुई लगे, इंजेक्शन लगे, टीका लगाने जाएं, कोई प्रोसीजर करने जाएं, डेंटल प्रोसीजर है या कोई और बॉडी के साथ प्रोसीजर हो रहा है, कहीं कान छांट हो रही है, तो हमेशा साफ़ इक्विपमेंट होना चाहिए, रीयूज़ नहीं होना चाहिए, बॉयल्ड होना चाहिए, स्टरलाइज्ड इक्विपमेंट से स्कैल्पल, ब्लेड वगैरह यूज़ करना चाहिए, इस्तेमाल करना चाहिए। तो ये एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में नहीं जाएगा।
एक और हेपेटाइटिस बी और सी का फैलने का कारण होता है, जैसे नाई के पास कई बार हम शेव करने जाते हैं तो वो एक ही ब्लेड पहले तो होता था, अब तो उतना नहीं होता है, एक ही ब्लेड सबको लगाते हैं। तो अगर किसी को हेपेटाइटिस बी है, उसको ब्लेड लगा, उसको कटा और वहाँ से ब्लड उस ब्लेड में आ गया, और अगर वो ब्लेड रीयूज़ होता है और ये दूसरे व्यक्ति में लगता है जिसको भी उस ब्लेड से कट लगा, तो ये एक व्यक्ति का ब्लड दूसरे व्यक्ति में चला गया। आपको कुछ पता नहीं रहा, आपने कभी कुछ सुई नहीं लगाई, कोई ट्रीटमेंट नहीं किया, लेकिन आपके अंदर वायरस आ गया। क्यों? वो कंटेमिनेटेड ब्लेड था जिसमें एक व्यक्ति का ब्लड दूसरे व्यक्ति में चला गया, जब ना उसको पता है ना दूसरे को पता है, लेकिन ये अनजाने से हो गया। इसलिए कभी भी आप शेव बनाने जाएं या कहीं ऐसा प्रोसीजर हो या टैटूइंग होता है, टैटूइंग मतलब आजकल कई यंगस्टर्स हाथ पे कोई भगवान को या किसी का किसी का बॉयफ्रेंड का, किसी का अपना नाम लिखते हैं, कुछ करते हैं, डिज़ाइन बनाते हैं। वो टैटूइंग में भी एक नीडल यूज़ होती है, वो नीडल भी कभी कभी उसका हेपेटाइटिस बी का कारण या हेपेटाइटिस सी का कारण बन सकती है, तो वो नीडल भी साफ़ होनी चाहिए। तो ये तो हुआ हेपेटाइटिस बी और सी। इसके बाद जो एल्डरली लोग होते हैं, जैसे कोई फोर्टीज़, फिफ्टीज़ या सिक्सटीज़ में है, अगर उनको अचानक Jaundice आता है, इसका कारण कई बार ट्यूमर या कैंसर हो सकता है, जैसे liver cancer, gall bladder cancer, pancreas का कैंसर, ये भी Jaundice करते हैं। और इसका ट्रीटमेंट बहुत ही अर्जेंट होता है, क्योंकि अगर इसका टाइम पे पता नहीं चला तो ये Jaundice एक लाइफ थ्रेटनिंग, मतलब आदमी की जान भी ले सकता है। सो फ्रेंड्स, मैं यही कहूँगा, फाइनली कंक्लूड करूँगा कि हेपेटाइटिस, Jaundice, पीलिया के कई सारे कारण हैं। इसको देखना बहुत ज़रूरी है, इसको समझना ज़रूरी है, इसके लिए ट्रीटमेंट ज़रूरी है, आपको परामर्श करना ज़रूरी है, क्योंकि एक सिंपल हेपेटाइटिस ए या ई जो कि सेल्फ लिमिटिंग एक बीमारी है, वो एक एंड पे है और दूसरे एंड पे cancers, tumours, chronic hepatitis B, cirrhosis भी है, ये सब में Jaundice होता है। तो ये आपको घर में बैठ के समझ नहीं आएगा, इसलिए आपको नज़दीकी Hospital में या किसी डॉक्टर से जाके परामर्श करके इसका ट्रीटमेंट करना बहुत ज़रूरी है। Thank you very much. नमस्कार।